यदि आप 2023 में अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी या ड्रीम कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो आपको अपने cuet के application form में नहीं करनी है। मैं कुछ पॉइंट को डिस्कस करूंगा जिससे क्या हो कि आप जब अपने कॉलेज के लिए काउंसलिंग करें, जब आप अपने कॉलेज में एडमिशन लें, अपनी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लें, तो आप रिजेक्ट ना हो। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो 2022 में बहुत अच्छे कैंडिडेट थे, बहुत अच्छे से उनका एग्जाम भी हुआ, अच्छे स्कोर भी कर पाए, लेकिन क्या हुआ कि बाद में जब कॉलेज की काउंसलिंग हुई, यूनिवर्सिटी की काउंसलिंग हुई, वहां पर वो रिजेक्ट हो गए। और ये सबसे बड़ा दुख होता है जहां पर आप अपनी योग्यता की वजह से नहीं, आप किसी डाटा के मिसमैच होने की वजह से क्या होते हैं, रिजेक्ट हो जाते हैं, या फिर आपके पास एक ऐसी सॉलिड स्ट्रेटजी नहीं होती है जिसकी वजह से आप अपने एग्जाम सेंटर पर पहुंचने के बाद घबरा जाते हैं, आपका एग्जाम खराब हो जाता है। ये सारे पॉइंट मैं आज डिस्कस करने वाला इस वीडियो में, तो आपको वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना है, एंड तक देखना है। और स्टूडेंट, इस चैनल पर आपको सारी वीडियो मिलेंगी, फॉर्म ऑनलाइन की वीडियो ऑलरेडी आ चुकी है, उसको आप जाके देखें कैसे आपको अपने फॉर्म ऑनलाइन आपको कैसे करने हैं, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ मैंने बताया। साथ में इस चैनल पर आपको जो भी काउंसलिंग रिलेटेड क्वेरीज होंगी, जो भी आपके एडमिट कार्ड, करेक्शन, जो भी आपसे गलतियां होती हैं, भी आपकी प्रॉब्लम हुई, सभी के लिए आपके पास टाइम टू टाइम सारी वीडियोज आपको मिलती रहेंगी। इस चैनल को सब्सक्राइब करके आप जुड़े और वीडियो को लाइक करें, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के। क्या पॉइंट मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है स्टूडेंट, वो है आपको अपनी पर्सनल डिटेल में कोई भी गलती नहीं करनी है, क्योंकि जो आपको अपनी आईडी ले जाना है उससे आपकी पर्सनल डिटेल मैच होनी चाहिए, आपका नाम मैच होना चाहिए, आपका फादर नेम जो होगा, जो वहां पर फादर नेम आप डालते हैं वो भी आपका मैच होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ आपकी मैच होनी चाहिए। इस चीज का आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे कि पर्सनल डिटेल में कोई गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पर्सनल डिटेल में आपको करेक्शन के चांसेस भी बहुत कम मिलते हैं। ऐसा भी होता है कि आप पर्सनल डिटेल में सिर्फ एक ही चीज चेंज कर पाए, आपके नाम में, आपके पिताजी के नाम में, आपकी माताजी के नाम में, डेट ऑफ बर्थ में आप सिर्फ एक ही चीज को बदल पाए। इसीलिए फॉर्म को इतने ध्यान से भरें कि पर्सनल डिटेल में कोई भी गलती ना हो। यूनिवर्सिटी में आप गलती करते हैं, डोमेन्स में गलती करते हैं, वो एक बार के लिए चेंज होगा, वो जब करेक्शन होगा अगले महीने मार्च महीने में जब करेक्शन ओपन होगा आपका, तो वहां पर आप कर पाएंगे। लेकिन आपको अपनी पर्सनल डिटेल में कोई भी गलती नहीं करना है, इसको, इस चीज को आपको ध्यान देना है, क्योंकि आप सेंटर से लौटाए जा सकते हैं। फिर यहां पर जो दूसरा पॉइंट आता है वो आता है यूनिवर्सिटी को चूज करना। स्टूडेंट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है यूनिवर्सिटी को चूज करना, आपके कॉलेज को चूज करना, क्योंकि यहां पर क्या होता है, आपके दिमाग में कोई ना कोई कॉलेज होता है कि मुझे उस कॉलेज में एडमिशन लेना है। तो आप जब cuet का application form भरते हैं, यदि आप उस यूनिवर्सिटी को नहीं चुनते हैं जिस यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना है, तो जब आप अपनी काउंसलिंग करेंगे, जब आप एडमिशन के लिए registration करेंगे उस यूनिवर्सिटी में, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इसीलिए उस यूनिवर्सिटी को आप जरूर चूज करें जिसमें आपको एडमिशन लेना है। इसके बाद बात आती है एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके बाद जो थर्ड पॉइंट आता है स्टूडेंट, भले ही आपने वो यूनिवर्सिटी चूज किया हो, मान लीजिए आप बीएचयू के किसी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, मैं यहां पर बात करता हूं आपके लिए एक की चलिए बात कर लेता हूं या फिर बीएचयू की ही बात कर लेता हूं। मान लीजिए बीएचयू से आप बीएससी ऑनर्स बायोलॉजी से करना चाहते हैं या फिर आप बी फार्मा करना चाहते हैं एकेटीयू से, दोनों के लिए डोमेन सेम है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी। यदि ये तीनों डोमेन सब्जेक्ट रिक्वायर्ड सब्जेक्ट आपके पास नहीं है, आपने APPLICATION FORM में नहीं भरा है, भले ही आपने यूनिवर्सिटी को चूज किया है, लेकिन इन तीनों डोमेन्स को यदि आपने नहीं चुना है, फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी को, तो आप क्या होंगे, आप रिजेक्ट हो जाएंगे उसकी काउंसलिंग में। जब आप काउंसलिंग के लिए अपना फॉर्म ऑनलाइन करेंगे, वहां पर जब भी आप अपनी पर्सनल डिटेल डालेंगे, अपना काउंसलिंग का नंबर डालेंगे, अपना सीयूईटी का रोल नंबर वहां डाल के जब आप रजिस्टर करेंगे, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा ही नहीं, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो इसीलिए इस चीज को आप ध्यान देंगे कि आप रिक्वायर्ड डोमेन, रिक्वायर्ड सब्जेक्ट जो होंगे आपके कोर्स के लिए, उस यूनिवर्सिटी के लिए, उसको ध्यान से देखेंगे, उसके बाद ही आप अपना फॉर्म ऑनलाइन करेंगे। ये बात हो गई, तीन बातें मैंने आपको बताई, पर्सनल डिटेल, यूनिवर्सिटी और उसके रिक्वायर्ड डोमेन। अब जो यहां पर चौथा पॉइंट आता है वो है एग्जाम प्रिपरेशन के लिए क्या आपके पास एक सही स्ट्रेटजी है। स्टूडेंट यहां पर बहुत कम टाइम आपके पास है, ज्यादा से ज्यादा आपके पास दो महीने का समय पूरी तरीके से आपके पास बचा हुआ है, मार्च और अप्रैल। आपका जो एग्जाम है वो आपका मई महीने में हो जाएगा, ये आप जानते होंगे, एग्जाम डेट जो आपकी आई है। अब यहां पर स्टूडेंट बात आती है कि क्या आपके पास एक सॉलिड स्ट्रेटजी है, क्या आपने अभी तक कोई प्लान बनाया है। जैसा कि मैं आपको बताना चाहता हूं, आप सिर्फ एनसीईआरटी पर फोकस करें, ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी को अच्छे से रीड करें और जो ट्वेल्थ क्लास एनसीईआरटी की कोई भी बेस्ट बुक हो क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए उसका यूज करेंगे। यहां पर स्टूडेंट आपको एक चीज हमेशा ध्यान देना है, आप किसी भी सब्जेक्ट का टाइम किसी और सब्जेक्ट में शिफ्ट नहीं कर पाएंगे एग्जाम देते टाइम। जब आप एग्जाम पर बैठेंगे, जब अपने एग्जाम सेंटर पर बैठेंगे, जब आप सिस्टम पर बैठेंगे, वहां पर जब कंप्यूटर सिस्टम पर, चूंकि आप लोग जानते हैं कि आपका एग्जाम ऑनलाइन मोड में ही कंडक्ट होगा, कोई भी ऑफलाइन एग्जाम इसके लिए नहीं होगा, तो वहां पर क्या होगा कि आप किसी और सब्जेक्ट के टाइम को किसी और सब्जेक्ट पर नहीं दे सकते हैं। आपको जो टाइम मैथमेटिक्स के लिए मिल रहा है वो मान लीजिए एक घंटे का टाइम आपको मिल रहा है, आप मैथमेटिक्स का पेपर अपना जो है वो भले ही 30 मिनट में खत्म करें, लेकिन 30 मिनट फिर आपको बैठे रहना होगा। आप वो 30 मिनट का एग्जाम पेपर, जो एग्जाम का आपका टाइम है, वो किसी और सब्जेक्ट के लिए नहीं लगा सकते। इसीलिए आप जो भी अपने सब्जेक्ट चूज कर रहे हैं, जो भी आप डोमेन चूज कर रहे हैं, सभी की प्रैक्टिस आप बराबर करते रहें। किसी पर आप ऐसा ना हो कि किसी एक डोमेन पर आप ज्यादा फोकस्ड हैं, किसी एक डोमेन पर आप मेहनत नहीं कर रहे हैं। तो इसीलिए आपके पास एक सॉलिड स्ट्रेटजी होनी चाहिए। और जो सबसे लास्ट पॉइंट आपका आता है कि टाइम टू टाइम अपने फॉर्म को चेक करते रहना। हो सकता है आपने फॉर्म को बहुत अच्छे से भरा हो, सारी चीजें आपने करेक्ट भरी हो, लेकिन यहां पर क्या होता है, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो सीयूईटी की तरफ से कभी-कभी गलतियां हो जाती हैं, कभी-कभी रिजेक्ट हो जाता है कुछ भी, आपका कोई भी डॉक्यूमेंट रिजेक्ट हो जाता है, कास्ट सर्टिफिकेट आपका रिजेक्ट हो जाता है। तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, टाइम टू टाइम अपने APPLICATION FORM को चेक करते रहना है। correction window कई बार ओपन होगी, तो जब भी correction window ओपन होती है आपको अपडेटेड रहना है, इस चैनल से आपको जुड़े रहना है, इस चैनल पर आपको वीडियो मिलती रहेंगी। जब भी करेक्शन होता है, जब भी कोई भी नई अपडेट होती है तो यहां से आपको बताया जाएगा।
डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक, उस ग्रुप को आप ज्वाइन करके रखें। वहां पर जो इंपॉर्टेंट नोटिस होंगी, जो भी लेटेस्ट अपडेट होंगी, आपको वहां पर भी आपको बताई जाएगी स्टूडेंट। इसीलिए आपको बिल्कुल एकदम अपडेटेड रहना है। कोई भी गलती आपके फॉर्म में होती है, कहीं पर भी होती है, तो आप उसको करेक्ट कर सकें। जब आप अपडेटेड रहेंगे तभी ये चीजें आप कर पाएंगे। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने आपको बताए cuet exam form online को लेकर, cuet exam को लेकर। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अपनी सजेशन जरूर दें। वीडियो का फीडबैक आप कमेंट में जरूर दें। कोई भी आपका डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। यदि आपका कोई पर्सनल डाउट है तो आप मुझसे इंस्टाग्राम अकाउंट पर, डिस्क्रिप्शन में दिए गए इंस्टाग्राम अकाउंट पर मेरे पास मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye, love you all, नमस्कार।